तो दोस्तों इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग अपने mobile के किसी भी फाइल, डॉक्यूमेंट, video या ऑडियो को SD card में कॉपी करना चाहते हैं तो आप उसको कैसे कॉपी कर सकते हैं बिना कंप्यूटर या बिना पेन ड्राइव के, केवल अपने mobile से। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने mobile में SD card install करके रखना है। आप लोग देख लीजिएगा कि आपके mobile में अच्छे से SD card लगा है या नहीं। अब SD card install करने के बाद आपको यहाँ पर अपने mobile के फाइल मैनेजर एप्लीकेशन में आ जाना है। यहाँ पर आपको अपने mobile का फाइल मैनेजर एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से दिखेगा। हो सकता है कि आपका mobile किसी और कंपनी का हो तो वहाँ पर फाइल मैनेजर की जगह पर SD card या फिर फाइल एक्सप्लोरर कुछ और लिखा हुआ आ सकता है, लेकिन आइकन देख लीजिएगा कुछ इसी तरीके का रहेगा। तो आपको क्या करना है, उस पर क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखेगा, एक है इंटरनल स्टोरेज का और एक है SD card का। यहाँ पर ये जो इंटरनल स्टोरेज है ये आपके mobile का स्टोरेज है, मतलब यहाँ पर आपके mobile की सारी चीज़ें स्टोर होती हैं जब SD card नहीं लगा होता है। अब ऐसे में क्या होता है कि जब आप SD card नहीं लगा के रखते हैं, सारी चीज़ें आपके mobile में स्टोर होती जाती है और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि mobile ख़राब हो जाता है, क्रैश कर जाता है, फट जाता है, कुछ दिक्कत आ जाती है, तो आपका सारा फाइल या डॉक्यूमेंट ख़राब हो जाता है और वो दोबारा वापस मिलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट, फाइल, photo भरते भरते आपका mobile का जो स्टोरेज है वो भर जाता है और वो हैंग वगैरह करने लगता है। तो अब आपको क्या करना है, अब आप अगर चाहते हैं अपने इंटरनल स्टोरेज से photo, video या फाइल को उठाकर अपने SD card में कॉपी करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना इंटरनल स्टोरेज पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको वो फाइल, photo या डॉक्यूमेंट को कॉपी कर लेना है जिसको आप अपने SD card में डालना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर सॉन्ग है, म्यूज़िक है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ऐसे टैप करके रखना है। जब आप इस पर टैप करके रखेंगे तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन आ चुके हैं। ओके, यहाँ पर एक है मूव का ऑप्शन, एक है कॉपी का ऑप्शन। ओके, तो दो ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहे हैं। मूव का जो ऑप्शन है इसका क्या काम है और कॉपी का जो ऑप्शन है इसका क्या काम है, दोनों मैं आपको बताऊंगा। दोनों ही ऑप्शन अलग-अलग काम करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पर कॉपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको बैक आ जाना है, बस आपको बैक आ जाना, कोई भी आपको काम नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर SD card पर क्लिक करना है। जब आप SD card पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर नीचे ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है कॉपी का। ये देखिए यहाँ पर नीचे कॉपी का ऑप्शन आ रहा है। आप अगर चाहें तो इसको यहीं पर ऐसे कॉपी कर सकते हैं। ओके, अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं कोई फोल्डर बनाकर उसमें डालूं तो आपको यहाँ पर ऊपर तीन डॉट दिखेगा। हो सकता है आप में नीचे दिखे ये तीन डॉट, तो जहां पर भी तीन डॉट दिखेगा आपको उस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है क्रिएट फोल्डर का, तो आपको यहाँ पर क्रिएट फोल्डर पर क्लिक करना है और मैं फोल्डर का नाम रख देता हूँ कॉपी। अब यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए एक जो फोल्डर है हमारा कॉपी नाम से ये ऊपर बनकर आ चुका है। अब हमें क्या करना है, ये जो अभी फाइल है ना ये यहाँ नीचे कॉपी का दिखा रहा है। अब आपको ये फोल्डर ओपन करना है अब आपको क्या करना है, यहाँ जो नीचे कॉपी हियर का ऑप्शन आ रहा है ना, आपको इस कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और ये जो आपने फाइल या डॉक्यूमेंट कॉपी किया होगा वो आपके फोल्डर में यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। अब कॉपी करने से क्या होता है, आपका जो ओरिजिनल फाइल या डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर भी अवेलेबल है। जैसे इंटरनल स्टोरेज में आएंगे, अब देखिए यहाँ पर हमारा जो म्यूजिक है ना वो यहाँ पर ऑलरेडी कॉपी है, यहाँ पर पड़ा हुआ है इसका एक फाइल। अब यहाँ पर दूसरा ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं फिर से एक बार क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है मूव का। अब इसका क्या काम है, अब जब आप मूव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, फिर से SD card में आ जाना है और यहाँ पर कॉपी वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पर मूव हेयर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप मूव हेयर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर मैं मूव हेयर पर मैंने क्लिक कर दिया। आप देखिए जब हम पीछे आकर देखेंगे, इंटरनल स्टोरेज में आ गया, मैं म्यूजिक में आ गया। तो यहाँ पर देखिए अब जो म्यूजिक था वो यहाँ पर नहीं है। इससे क्या होता है, जब आप मूव के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो वो डॉक्यूमेंट है, जो ओरिजिनल फाइल है, वो वहाँ से हटकर दूसरी जगह पर चला जाता है, मतलब उसका दो कॉपी नहीं बनता है। और जब आप कॉपी के बटन पर क्लिक करते हैं तो जो डॉक्यूमेंट है उसका दो कॉपी बन जाता है, एक SD card में चला गया और एक इंटरनल स्टोरेज में पहले से पड़ा था। तो अब आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपको कॉपी करना है या फिर आपको मूव करना है। मूव जब आप कर देंगे तो वहां से वो फाइल या डॉक्यूमेंट हटकर दूसरी जगह पर आ जाएगा, मतलब वहां पर वो नहीं रहेगा। तो आप चाहें तो केवल कॉपी कर सकते हैं या फिर उसको मूव कर सकते हैं कंप्लीटली। तो ये तरीका था आपको अपने SD card में कोई भी फाइल या डॉक्यूमेंट कॉपी करने का। video से अगर आपको कोई अच्छी जानकारी मिली हो तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिए।